तो मैं आज की इस वीडियो में मैं आपको बताने वाला हूं कि आप स्लैश कार्ड का पैसा अपने bank account में किस तरीके से ट्रांसफ़र करोगे। अगर आपने दोस्तों स्लैश कार्ड बनवा रखा है या अगर आपके पास पे लेटर स्लैश कार्ड का अगर आपके पास मौजूद है दोस्तों, तो आप सभी को पता होगा दोस्तों कि स्लैश कार्ड एक हम सभी के लिए कितना चॉइस कार्ड है दोस्तों, और इसमें हमें कितना ज़्यादा हमें बेनिफिट होता है, ठीक है। तो यहाँ पर दोस्तों इस कार्ड का यूज़ तो सारे लोग के पास अभी के डेट में हो ही रहा है दोस्तों। तो उसी को लेकर के हमारे पास काफ़ी दोस्त का मुझे कमेंट्स आ रहे थे, बार बार रिक्वेस्ट आ रहे थे कि भाई इस अमाउंट को जो लिमिट हमें मिला हुआ है स्लैश कार्ड की तरफ से, उसे हम bank account में कैसे ट्रांसफ़र कर पाएंगे। तो दोस्तों यहाँ पर मैं आपको बता दूं कि अभी अगर आप अगर जो मैं वीडियो बना रहा हूँ, अगर इस वीडियो को आप देखते हैं तो आपको ट्रांसफ़र करने में आपको दो परसेंट का आपको यहाँ पर कैशबैक भी मिलेगा साथ साथ में। यहाँ तो बहुत सारे आपको कंपनी ऐसे हैं कि जिसमें आपको बताया जाता है कि आपको यहाँ से चार्ज देना पड़ेगा वन परसेंट, टू परसेंट या फाइव परसेंट का, ठीक है। लेकिन यहाँ पर दोस्तों आपको मैं उल्टा ही बता रहा हूँ दोस्तों कि यहाँ पर आपको दो परसेंट का कैशबैक मिलेगा, वो भी तुरंत के तुरंत आपके सीधे आपके अपने वॉलेट पर। तो कहाँ से आप पैसा निकालेंगे और किस तरीके से यूज़ करेंगे स्लैश कार्ड का हम सारा पेमेंट निकालने के लिए, और उसके लिए सही तरीका क्या है, आज के इस वीडियो में आपको मैं समझाने वाला हूं दोस्तों। तो आपसे रिक्वेस्ट है कि इस वीडियो को आप शुरू से लेकर लास्ट तक देखें, तभी जाकर के आपको जानकारी पता चलेगा। वीडियो अगर अच्छा लगेगा दोस्तों तो वीडियो को लाइक करना, चैनल को भी सब्सक्राइब करना अगर अभी तक आप लोगों ने नहीं किया हो। तो चलिए वीडियो शुरू करते हैं और आपको डिटेल में बताता हूँ कि किस तरीके से पैसे को निकालना है, ठीक है। और आपको मैं बता दूं दोस्तों कि यहाँ पर स्लैश कार्ड के अंदर एक अपडेट आया हुआ है, तो आपको यहाँ पर सबसे पहले इसे अपडेट कर लेना है। अपडेट करने के बाद दोस्तों यहाँ पर आपको अपना आना है प्ले स्टोर में और यहाँ से आपको सर्च करना है India gold, ठीक है। एक एप्लीकेशन है दोस्तों, इस एप्लीकेशन के माध्यम से दोस्तों अगर अभी आप पैसा निकालोगे तो आपको यहाँ पर दो परसेंट का कैशबैक मिलेगा, जैसे कि मैंने आपसे को फर्स्ट में ही बताया है। तो इसका जो लिंक है India gold एप्लीकेशन का दोस्तों, मैंने आपको वीडियो के डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दे रखा है, आप डायरेक्ट वहाँ से डाउनलोड करके आ सकते हो, ठीक है। आपको वहाँ पर कुछ नहीं करना, जैसे लिंक में आप क्लिक करोगे तो आपको ये एप्लीकेशन आपको देखने को मिल जाएगा। और यहाँ से दोस्तों इसकी रेटिंग की बात करें तो इसका रेटिंग बहुत ज़बरदस्त है और डाउनलोडिंग दोस्तों वन मिलियन के लमसम डाउनलोडिंग है, जो एक, एक शानदार रेटिंग इसका है, ठीक है। और डाउनलोडिंग भी अच्छी खासी है। तो यहाँ पर दोस्तों इस एप्लीकेशन को आप जैसे यहाँ पर इंस्टॉल कर लेते हैं, इंस्टॉल करने के बाद जस्ट आपको यहाँ पर ओपन में क्लिक करना है। ओपन में क्लिक करने के बाद आपको अपना मोबाइल नंबर डाल के और आपका यहाँ पर ओटीपी आएगा आपके मोबाइल नंबर के साथ, वो सारा चीज़ आपको डाल करके यहाँ पर अच्छे तरीके से लॉगिन कर लेना है दोस्तों। तो यहाँ पर आप जैसे लॉगिन कर लोगे आपका अकाउंट यहाँ पर क्रिएट करना बेहद ही सिंपल है। आपको यहाँ पर कुछ भी नहीं करना है, सिर्फ आपको यहाँ पर अपना मोबाइल नंबर और आपका यहाँ पर नाम डालना होगा, अकाउंट क्रिएट हो जाएगा। अकाउंट क्रिएट होने के बाद दोस्तों आपके सामने दोस्तों यहाँ पर देख सकते हैं इस तरीके का इंटरफेस आएगा। यहाँ पर आपको अपना नाम शो कर देगा, जैसे कि हमारा यहाँ पर नाम शो कर रहा है, ठीक है। तो आप हमें क्या करना होगा दोस्तों, अब हमें इस पैसे को निकालने के लिए तो यहाँ पर दोस्तों हम क्या करेंगे, सबसे पहला काम यहाँ पर हम पैसा किस तरीके से निकालेंगे। चलिए दोस्तों जैसे हम लोग दोस्तों होम पेज पर आते हैं, होम पेज पर आने के बाद यहाँ पर नीचे एक ऑप्शन आपको शो करेगा डिजिटल गोल्ड, ठीक है। तो यहाँ पर हम इस पर क्लिक करेंगे। चलिए हम डिजिटल गोल्ड में क्लिक करते हैं, आपके सामने आपका इस तरीके का इंटरफेस आ जाता है दोस्तों। अब यहाँ पर आने के बाद यहाँ पर एक ऑप्शन आपको शो करेगा, देख सकते हैं यहाँ पर माई गोल्ड्स, और यहाँ पर एक ऑप्शन आपको शो कर रहा है गिफ्ट। आपको गिफ्ट वाले ऑप्शन पे क्लिक करना है एंड जैसे गिफ्ट वाले ऑप्शन पे क्लिक करते हो आपके सामने आपका इस तरीके का इंटरफेस निकल के आ जाता है, जो यहाँ पर इसका देख सकते हैं दोस्तों सारा टर्म एंड कंडीशंस आपको यहाँ पर देखने को मिल जाएगा। तो यहाँ पर आप सभी देख सकते हैं दोस्तों, आपको यहाँ पर इस तरीके का इंटरफेस आपको देखने को मिलेगा। तो यहाँ पर आपको क्या करना है, आपको सिंपली से बाय गिफ्ट कार्ड वाले ऑप्शन पे क्लिक करना है, ठीक है। जो भी अगर आपको दिक्कत होगा इस अमाउंट को निकालने के लिए, पैसा निकालने के लिए, तो आप हमें नीचे कमेंट बॉक्स में भी कमेंट कर सकते हैं। चलिए हम गिफ्ट कार्ड में क्लिक करते हैं। एंड क्लिक करने के बाद यहाँ से दोस्तों अब आपको यहाँ पर काफ़ी गिफ्ट कार्ड आपको देखने को मिल जाता है। जैसे कि यहाँ पर देख सकते हैं दोस्तों एक लाख का है, पचहत्तर हज़ार है, और यहाँ पर दोस्तों देख सकते हैं यहाँ पर पचहत्तर हज़ार के साथ साथ पचास हज़ार, पच्चीस हज़ार आपको काफ़ी गिफ्ट कार्ड मिल जाता है। तो यहाँ पर अमाउंट जो है दोस्तों हम कितना निकालने वाले हैं, हज़ार रुपये यहाँ पर हम निकालने वाले हैं। तो हज़ार रुपये निकालने के लिए दोस्तों यहाँ पर हमें एक ऑप्शन देने को मिल रहा है डिजिटल गोल्ड एक हज़ार रुपये। तो यहाँ पर हम क्या करेंगे, इस पर क्लिक करेंगे। जैसे क्लिक करेंगे दोस्तों तो इसके बाद यहाँ पर आपको क्या करना है, प्रोसीड टू पेमेंट वाले ऑप्शन पे आपको क्लिक करना है, ठीक है। चलिए यहाँ पर मैं आपको बताता हूँ कि आपको यहाँ पर क्या करना होगा। जैसे आप इस वाले ऑप्शन पे क्लिक करोगे तो यहाँ पर दोस्तों इसके बाद का जो रिकॉर्डिंग है, स्क्रीन रिकॉर्डिंग, वो आपको नहीं दिखेगा। इसलिए नहीं दिखेगा दोस्तों, वहाँ पर जो पेमेंट मेथड का जो ऑप्शन है वहाँ पर अलाउ नहीं है, आप वहाँ का रिकॉर्डिंग नहीं कर सकते, इनका प्राइवेसी है, ठीक है। तो वहाँ पर दोस्तों आपको क्या करना है कि आपको अपना जो स्लाइस कार्ड का जो कार्ड का नंबर है वो आपको डाल करके यहाँ से पेमेंट कर देना है, ठीक है। स्लाइस कार्ड का जो नंबर आप डालोगे, डालने के बाद आपके मोबाइल नंबर के साथ ओटीपी आएगा, जिस स्लाइस कार्ड के साथ आपका मोबाइल नंबर लिंक है उस पर एक ओटीपी आएगा। ओटीपी डाल करके आपको पेमेंट कर लेना है। जैसे ही आप पेमेंट कर लोगे, चलिए मैं आपको बताता हूँ पेमेंट करने के बाद आखिर आगे आगे आपको क्या करना है। पेमेंट कर देते हैं। पेमेंट करने के बाद आपको यहाँ पर होम पेज पर चले जाना है। जैसे कि यहाँ पर हम होम पेज पर आ जाते हैं। आने के बाद आपके सामने कुछ आपका डिटेल इस तरीके का शो कर देगा। अब यहाँ पर दोस्तों आपको क्या करना है, डिजिटल गोल्ड वाले ऑप्शन पर टाइप करेंगे। उसके बाद यहाँ पर आपको एक ऑप्शन देखने को मिल जाता है माई गोल्ड, आपको इस पर क्लिक करना है। जैसे माई गोल्ड में क्लिक करते हैं आपके सामने आपका इस तरीके का इंटरफेस आ जाएगा निकल करके। उसको दोस्तों जो आपने गोल्ड को बाय किया हुआ है, अभी आपने जो अमाउंट को यहाँ पर जितना भी अमाउंट लगाया होगा, जैसे कि मैं यहाँ पर एक हज़ार रुपये दिखा रहा था आप सभी को, उसके बाद यहाँ पर जो भी आपका गोल्ड होगा उसका यहाँ पर सारा चीज़ आपको देखने को मिल जाएगा, वेट देखने को मिल जाएगा। उसके बाद आपको यहाँ पर सिंपली से क्या करना है, सेल वाले ऑप्शन पे आपको क्लिक करना है, ठीक है। सेल में जैसे क्लिक करोगे यहाँ पर आपको अपना जो गोल्ड का आपका वेट होगा वो आपको इधर शो करा देगा। तो यहाँ पर जैसे कि आप डालता हूँ zero point zero zero seven, तो यहाँ पर मुझे तीन रुपये पचहत्तर पैसा यहाँ पर मेरा पास है, देख सकते हैं यहाँ पर। हालांकि यहाँ पर अभी हमारा जो पेमेंट है अभी हम पेमेंट नहीं कर रहे हैं, सिर्फ मैं वीडियो बनाने के लिए मैं आप सभी को दिखा रहा हूँ। और यहाँ पर सेल गोल्ड में आपको क्लिक करना है, आपका अपना यूपीआई आईडी या बैंक डिटेल आपसे पूछेगा, उस पर दोस्तों ये पैसा आपके bank account में तुरंत के तुरंत ट्रांसफ़र कर दिया जाएगा। तो इस तरीके से दोस्तों आप लोग निकाल सकते हैं स्लाइस कार्ड का पैसा। उम्मीद करते वीडियो पसंद आया होगा। वीडियो अच्छा लगा तो वीडियो को लाइक करें, चैनल को सब्सक्राइब करें। मिलते हैं नेक्स्ट।